नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आलोक और आप देख रहे हैं LEGALEXPRESS। दोस्तों, इस वीडियो सेगमेंट में हम लोग बात करने वाले हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में, जो कि समान नागरिक संहिता के बारे में बात करता है और यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें होंगी, क्या बदलाव होंगे, उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड आने से क्या फ़ायदे हो सकते हैं आम जनता को या क्या नुकसान हो सकता है, उसके बारे में बात करते हैं। और यूनिफॉर्म सिविल कोड की हिस्ट्री क्या है, यूनिफॉर्म सिविल कोड को किस राज्य ने अभी लागू करने की तैयारी शुरू कर दी है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी कि समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड के लागू हो जाने से विवाह, तलाक, संपत्ति और उत्तराधिकार जैसे कानूनों में एक रूपता आ जाएगी। सारे चीज़ों के लिए एक जैसी स्थिति पूरे देश में मेंटेन की जाएगी। अगर पूरे देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाता है और हर एक स्टेट में ये लागू हो जाता, तो सभी धर्मों के लिए एक जैसा कानून बन जाएगा। जैसे अभी आपराधिक कानून में अगर आप देखें, क्रिमिनल लॉ में आप देखें, तो कोई भी क्रिमिनल अगर केस होते हैं तो सारी जनता के लिए, चाहे वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, कोई भी धर्म का हो, उन पर एक जैसे कानून लागू होते हैं। जैसे अगर किसी ने हत्या की, किसी ने चोरी की, डकैती की, तो उसके लिए ये ये नहीं देखा जाता कि वो किस धर्म से बिलोंग करता है या उसके धर्म में क्या कानून है। तो जैसे कि आपराधिक कानून चलते हैं, उसी तरह से सारे कानून जो विवाह से, तलाक से, उत्तराधिकार से, संपत्ति से होंगे, उन सब के लिए भी एक जैसे कानून हो जाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि मुस्लिम विवाह अलग तरीके से होगा, हिंदू विवाह अलग तरीके से होगा, तलाक के नियम अलग तरीके से होंगे हिंदू के लिए और मुस्लिम के लिए, उत्तराधिकार के नियम अलग होंगे। ये सारे में एक रूपता आ जाएगी, पूरे देश में एक जैसा कानून हर एक नागरिक के लिए आ जाएगा। दोस्तों, हमारे संविधान में जो अनुच्छेद 44 है वो बात करता है यूनिफॉर्म सिविल कोड की, और इसमें ये कहा गया है कि प्रत्येक नागरिक के लिए, जो भारत देश का नागरिक होगा, उसके लिए एक जैसा कानून सुनिश्चित किया जाएगा, सुनिश्चित करने का प्रयास करेंगे अंतर्गत धारा 44, और ये हमारे संविधान में पूरी तरह से विस्तृत रूप से लिखा हुआ है। दोस्तों, अभी हाल ही में उत्तराखंड मंत्रिमंडल ने 4 फरवरी 2024 को समान नागरिक संहिता के मसौदों को मंजूरी दे दी है। यानी कि मंत्रिमंडल ने इसको पास कर दिया कि इस तरह का यूनिफॉर्म सिविल कोड हमारे राज्य में, उत्तराखंड राज्य में लागू किए जाएंगे। अब इससे क्या हुआ कि विधानसभा के अंदर इसे पेश करने के लिए मार्ग प्रशस्त हो गया है। इसी के साथ जो है उत्तराखंड ने समान नागरिक संहिता लागू करने वाला पहला राज्य बन, बन जाएगा, पहला स्टेट बन जाएगा अगर वो इसका बिल पेश करते हैं और बिल पास हो जाता है तो उत्तराखंड भारत में वो पहला राज्य बनेगा जो यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर आएगा। दोस्तों, यूनिफॉर्म सिविल कोड के अगर इतिहास के बारे में बात करें तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो इतिहास है वो सौ वर्षों से भी ज़्यादा पुराना है और 19वीं शताब्दी में यूनिफॉर्म सिविल कोड को खोजा गया था और इसमें शासकों ने अपराधों, सबूतों और अनुबंधों से संबंधित भारतीय कानून में संहिताकरण के में एकरूपता की बात की थी। लेकिन उस समय यह भी कहा गया कि जो व्यक्तिगत कानून है हिंदू और मुस्लिम को, उन व्यक्तिगत कानूनों को इससे अलग रखा जाएगा, इस कानून से बाहर रखा जाएगा। दोस्तों, अगर हम ब्रिटिश की बात करें, हम अंग्रेजों की बात करें, तो अंग्रेज या ब्रिटिश, एक तो वो ईसाई थे, उनको बहुत ज़्यादा भारत के इन धर्मों के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी जानकारी नहीं थी। दूसरी चीज़, उनका मुख्य उद्देश्य भारत को लूटना था। भारत में अपने व्यापार के तहत वो जो है भारत के पैसे को बाहर ले जाना चाहते थे। तो वो इस विवाद में पड़ना ही नहीं चाहते थे कि वो किसी विवाद में पड़ जाएँ, तो उन्होंने इसको जारी नहीं किया या यूनिफॉर्म सिविल कोड पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। दोस्तों, अगर हम स्वतंत्रता के बाद के बारे में बात करें तो स्वतंत्रता के बाद यूनिफॉर्म सिविल कोड पर काफ़ी चर्चाएँ हुई और बहुत सारे सदस्यों का यह मानना था कि भारत एक तरह से अलग-अलग धर्मों और संप्रदायों का देश है और अगर यहाँ यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू कर देंगे तो ये करना ठीक नहीं होगा। जबकि कुछ लोग ये कह रहे थे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर लागू हो जाएगा और सभी धर्मों, सभी संप्रदायों के लिए एक जैसा कानून बनेगा तो सद्भाव जो उनके बीच में है उस सद्भाव की चीज़ों को बढ़ावा मिलेगा, देश में एक कानून होने से आपसी भाईचारा बढ़ेगा। दोस्तों, अगर हम सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट अपने कई निर्णयों में सरकार से ये जो है एक तरह की निर्देश देता है कि सरकार, जो भारत की सरकार है वो यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करे। उसको लागू करने के लिए बहुत बार आह्वान किया है और समय-समय पर न्यायालय ने केंद्र सरकार को अपना रुख स्पष्ट करने के लिए भी कहा है। दोस्तों, अगर हम बात करें गोवा की, तो भारत में गोवा एक ऐसा शहर है, एक ऐसा राज्य है जिसमें यूनिफॉर्म सिविल कोड 150 सालों से, से भी अधिक हो गया, जहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड चल रहा है और वर्तमान में गोवा भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जहां समान नागरिक संहिता मौजूद है। दोस्तों, अगर हम लोग तत्कालीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बात करें तो नरेंद्र मोदी जी पूरी तरह से समान नागरिक संहिता को की वकालत करते हैं, पुरजोर रूप से चाहते हैं कि पूरे देश में आ, समान नागरिक संहिता आ जाए और बार-बार वो विरोधियों से कहते हैं कि अगर समान नागरिक संहिता नहीं होगी तो हमारा देश इस दोहरी व्यवस्था के साथ किस प्रकार चलेगा। उन्होंने ये भी कहा कि संविधान में भी चूंकि नागरिकों के समान अधिकार की बातें कही गई हैं, समान अधिकार का उल्लेख किया गया है, तो देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाना चाहिए, लागू करना चाहिए। तो हमारे प्रधानमंत्री इसके बारे में काफ़ी रैलियों में कह चुके हैं और कह रहे हैं। हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में यूनिफॉर्म सिविल कोड पूरे देश में लागू हो जाए। और जैसे ही ये लागू होगा तो हो, देखिए विरोधी तो हर जगह होते हैं, हर जगह विरोध किया जाता है, लेकिन यूनिफॉर्म सिविल कोड से एक देश में एकरूपता तो आने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगी, क्योंकि किसी एक धर्म को कोई छूट नहीं मिलेगी, किसी दूसरे धर्म को किसी कानून के तहत सज़ा मिल रही है और वहीं कोई पूरी तरह से घूम रहा है। तो जाहिर तौर पर ये मुझे जहाँ तक लगता है कि ये ठीक है, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू होना चाहिए। आपकी क्या राय है यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में, अपने कमेंट्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं। यूनिफॉर्म सिविल कोड देश में लागू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, अपने कमेंट्स के माध्यम से हमको बताइए। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी हमें बताइएगा। अपने लाइक्स और कमेंट्स ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।